हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? दोस्तों आज आपको बताएंगे pf संबंधी एक और बड़ी जानकारी। दोस्तों अगर आप भी एक pf मेंबर हो और आपका भी किसी कंपनी संस्था में आप काम करते हो और आपका वहां पर pf कटता है, तो दोस्तों आज आपको हम बताएंगे कि pf का आप जो uan number आपको मिलता है उस uan number को कैसे एक्टिवेट करते हैं। uan को एक्टिवेट करने का मैं तो आपको तरीका बताऊंगा किस प्रकार से आप भी खुद से ही आप uan number को एक्टिवेट कर पाओगे। और एक्टिवेट करना जरूरी है, जब तक आप अपना uan number को एक्टिवेट नहीं करोगे तब तक आप अपना pf का पैसा नहीं निकाल पाओगे। उसके लिए आपको अपना uan number activate करना जरूरी है। तो यही प्रोसेस है, आपको क्या करना है, आपका आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है बस एक उसकी ज़रूरत होगी और आधार कार्ड की ज़रूरत होगी, उसकी ही मदद से आप अपना uan number को आराम से एक्टिवेट कर पाओगे खुद से। यह प्रोसेस मैं जो आपको बताऊंगा वीडियो के अंत तक एक तो आप पूरा बने रहना, वीडियो स्किप मत करना, नहीं तो आपको बिल्कुल समझ में नहीं आएगा। और आप अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि हम pf संबंधित वीडियो डालते हैं जो आपकी पूरी हेल्प करती है। तो चलिए वीडियो में आपको पूरा प्रोसेस बताते हैं।
तो यहाँ से दोस्तों सबसे पहले आपको epfo type कर देना है। जैसे आप गूगल पर epfo type करके आओगे तो यहाँ पर आपको दिखेगा ये एम्प्लॉय provident fund organisation site, और यहाँ पर uan वाला ऑप्शन जो आपको दिख रहा है इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। तो चलिए मैं फटाफट इस ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद में आपके सामने ये इंटरफेस आता है कुछ इस प्रकार से। आपको ये बैनर हटा देना है और आपको डेस्कटॉप साइड मोड में अपना मोबाइल को कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ से ही प्रोसेस स्टार्ट होता है। आपको अपना uan number की जो मैं बोल रहा हूँ वह आपको डालने का लिए यहाँ ऑप्शन आता है, लेकिन आपको uan number अपना एक्टिवेट करना है।
अब मैं देखो आपको बता रहा हूँ, जैसे जैसे समझाता हूँ वैसे वैसे आपको करना है। यहाँ पर जो uan पासवर्ड की मदद से आप लॉगिन होते हो ना, मैं बोलता हूँ ना uan पासवर्ड की मदद से जैसे लॉगिन होते हो तो आपके पास uan number आपको अपनी कंपनी जो आपको देती है ना, अगर आपको uan number तो देती होगी कंपनी, या फिर आपका एचआर जो uan number देता होगा, या फिर आपको मेंबर आईडी मिलती होगी, तो आप अपना uan को प्राप्त कर सकते हो, उसको एक्टिवेट कर सकते हो। और एक्टिवेट करने का ही प्रोसेस मैं आपको बता रहा हूँ। uan number तो आपके पास होता ही है, लेकिन वह एक्टिवेट नहीं होता है। तो अगर आप उसको यहाँ पर डालकर लॉगिन भी करोगे तो लॉगिन नहीं हो पाओगे, क्योंकि वह एक्टिवेट ही नहीं है, ठीक है। तो उसके लिए पासवर्ड होना जरूरी है। पासवर्ड कब आता है? जब आप एक्टिवेट कर लेते हो। तो उसके लिए आपको करना क्या है, नीचे की तरफ आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है इस प्रकार से यहाँ पर, और यहाँ पर एक ऑप्शन आपको नज़र आता है, मैं आपको दिखा देता हूँ। नीचे की तरफ आपको दिख रहा होगा, मैं आपको इससे दिखाऊंगा तीर के निशान से, ठीक है। ये लिखा हुआ है एक्टिवेट UAN, ठीक है, इसी की मैं बात कर रहा हूँ और इसी के बारे में मैं आपको समझा रहा हूँ, ठीक है। लिखा हुआ है ना एक्टिवेट uan, तो इससे ही आप अपना uan number को एक्टिवेट करते हो। कैसे करना है वही प्रोसेस बताऊंगा आपको। इस पर क्लिक कर देना है एक्टिवेट uan पर। यहाँ पर दोस्तों इसको भरना होता है, इस फॉर्म को कैसे भरना होता है, इससे ही अपना uan number activate होता है। यहाँ पर लिखा हुआ है ना, आप देख लीजिए एक्टिवेट you are UAN. तो एक्टिवेट करने के बाद ही आपको पासवर्ड मिलेगा, उस पासवर्ड की मदद से ही हम लॉगिन हो पाएंगे। उसके लिए आपको क्या-क्या चीज़ की जरूरत पड़ेगी वही मैं आपको बता रहा हूँ। पहले इसको थोड़ा थ्योरेली मैं आपको समझा देता हूँ, फिर प्रैक्टिकली इसको भरेंगे और मैं आपको समझाऊँ।
यहाँ से दोस्तों आप देखिए, जो जो चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ उसको समझना है। यहाँ पर आपको एक कंपनी आपका यूएनए नंबर देती है, ठीक है। अगर कंपनी यूएनए नंबर देती है तो अच्छा है, आपका एचआर देता है यूएनए नंबर तो अच्छा है। अगर नहीं देता है तो आप मेंबर आईडी से भी अपना यूएनए नंबर को एक्टिवेट कर सकते हो, ठीक है। इसका मतलब यह है, अगर यूएनए नंबर है तो यूएनए नंबर में यूएनए नंबर डालना है, अगर यूएनए नंबर नहीं तो मेंबर आईडी से भी आप कर सकते हो। अब मेंबर आईडी को आपको पता ही होगा, हर एक pf कंपनी की अपना अपना जो मेंबर आईडी होती है तो उसके अनुसार आपको यहाँ पर डालना, मेंबर आईडी से कर सकते हो। तो मैं यूएनए नंबर से सिखा रहा हूँ आपको। यूएनए पर जैसे मैं क्लिक कर दूंगा तो डॉट है ना, ये यूएनए पर चला जाएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पर मैं अपना यूएनए नंबर जो भी है मेरा यहाँ पर डालूंगा, ठीक है। इस जगह पर यूएनए नंबर डाल दूंगा, बारह डिजिट का होता है। मेंबर आईडी अब आपको नहीं डालनी, ठीक है। अब आधार नंबर जो आपका होता है ना, आधार नंबर आपको यहाँ पर डालना है इस जगह पर। आधार नंबर आपको पता ही होगा, आप अपना आधार कार्ड को पकड़ना हाथ में, उसके ऊपर देखना बारह डिजिट के जो आपके आधार के नंबर होते हैं ना, उनको आपको यहाँ डालना है। आपका नेम जो है, आपका नेम आपको यहाँ पर डाल देना है, जो भी आपका नेम है आधार कार्ड के ऊपर वही डालना है, ठीक है। गलती मत करना आप थोड़ा सा भी। डेट ऑफ बर्थ, जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ आपके आधार कार्ड के ऊपर है वही आपको यहाँ पर डालनी है। मोबाइल नंबर की बात आती है तो यहाँ पर बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि मोबाइल नंबर हम हमारा कौन सा डालें, ठीक है। तो यहीं पर जो बात समझने की है, इसको मैं समझा रहा हूँ, ध्यान देना। यहाँ पर मोबाइल नंबर आपको वह डालना है जो आपके आधार कार्ड के साथ लिंक है, ठीक है। आपको समझ में आ रहा होगा, जो आपके आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक है ना, वही आपको डालना है, ठीक है। अब थोड़ा सा मैं इसको स्क्रॉल कर देता हूँ ऊपर की तरफ, ताकि आपको सही समझ में आए पूरा का पूरा। यहाँ पर मोबाइल नंबर हो चुका है ना हमारा। यहाँ पर एक कैप्चा होता है, कैप्चा का मतलब ये कुछ कोड होते हैं, कुछ नंबरिंग होता है, इसको सेम आपको यहाँ डालना होता है। सेम का मतलब अगर छोटा स्पेलिंग मतलब कि आपको स्मॉल लेटर्स दिखता है ए बी सी डी का तो वह डालना है, बड़ा दिखता है तो बड़ा डालना है, और आपको गणितीय अक्षर कोई दिखता है तो वह आपको डालना है, ठीक है, अंक गणित का, ठीक है। तो आपको समझा रहा हूँ मैं एक तौर पर, ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा। कैप्चा ऐसे ही आपको भरना है, सेम भरना है, गलती मत करना, ठीक है। उसके बाद में आपको यहाँ पर एक चौकोर दिखता है, इस पर आपको क्लिक करना होता है। क्लिक करने के बाद में आपके सामने नीचे की तरफ एक ऑप्शन दिखता है, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर लिखा हुआ है ना गेट ऑथराइजेशन, ये मैं आपको दिखा देता हूँ पिन, ठीक है, ये वाला ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक करना होता है, ठीक है। इस पर जैसे आप क्लिक करते हो, क्लिक करने के बाद में आपका आगे का नेक्स्ट ऑप्शन खुलता है। तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ से अपना ये प्रोसेस भर लेता हूँ। भरने के बाद में हमको एक ओटीपी आएगा, ओटीपी आने के बाद में उसको एक्टिवेट हो जाएगा, फिर उस ओटीपी को डालने का ऑप्शन आता है। तो चलिए मैं आपको ये पूरे जो है प्रोसेस उसको भर के दिखा देता हूँ, ठीक है। जैसे जैसे मैंने आपको समझाया है ना, वैसे आपको प्रोसेस समझ में तो आ गया होगा, ठीक है। इसको मैं आपको थ्योरेटिकली बताया था, अब मैं इसको प्रैक्टिकली आपको भर के दिखा रहा हूँ। अब दोस्तों मैं प्रैक्टिकली आपको एग्जांपल के तौर पे समझा रहा हूँ। यह किसी का यूएनए नंबर नहीं है, ये किसी का नाम नहीं है, ये किसी के डेट ऑफ बर्थ नहीं है, ठीक है। ये एक निजी पहचान को ध्यान में रखते हुए हम आपको एग्जाम्पल के तौर पे समझा रहे हैं। देखो आपको यूएनए नंबर कुछ इस प्रकार से डालना है, मैं आपको दिखा भी रहा हूँ और आप देख लीजिए, ठीक है, ये वाला, ठीक है। ये किसी का नाम नहीं है ना, ये ओरिजिनल किसी का डाटा नहीं है, एक एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको समझा रहा हूँ। ऐसे आपको डालना है। आप जब आधार कार्ड का नंबर डालोगे तो वो आपको डॉट डॉट में नजर आएगा, नाम आपको ऐसे लिख देना है, डेट ऑफ बर्थ आपको ऐसे नजर आएगी जब आप डाल दोगे, ठीक है। अब दोस्तों मैं आपको इसको थोड़ा और स्क्रॉल कर देता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हो ठीक है। अब यहाँ पर आपको दिखेगा एक डेट ऑफ बर्थ डाला है, इसके बाद आपको मोबाइल नंबर दिखेगा। ये किसी का मोबाइल नंबर नहीं है, लेकिन एग्जांपल के तौर पे समझा रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर कैप्चा आप देखोगे तो सेम मैंने डाला, किसी प्रकार कोई भी गलती इधर नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पर इस चौकोर पर मैं क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद में जब चौकोर पर मैं क्लिक करके आगे बढ़ूंगा तो यहाँ पर एक ऑप्शन आता है गेट ऑथराइजेशन पिन, इस पर मैं क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद में हमारे को एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को डालने का एक ऑप्शन आता है, वह मैं आपको दिखा देता हूँ एकदम लाइव।
यहाँ पर दोस्तों फिर उसके बाद में आपको ये ऑप्शन दिखेगा, नजर आएगा। यहाँ पर आपका आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उसके ऊपर एक ओटीपी आ चुका है। उस ओटीपी को आपको यहाँ पर एक बॉक्स दिखता है एंटर ओटीपी वाला ऑप्शन पर, यहाँ पर वह आपको डाल देना है। उसके बाद में आपको validate OTP and activate UAN जहाँ पर लिखा हुआ है इस पर आपको क्लिक कर देना है, तो आपका UAN number activate हो जाएगा। फिर आपको मैसेज आता है कुछ इस प्रकार से, मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। फिर दोस्तों आपको यहाँ पर लिखा आ जाता है your UAN has been activated successfully and the default password has been sent to your registered mobile number. अब जो आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उसके ऊपर एक पासवर्ड भेज दिया गया है यूएनए का, और वह epfo द्वारा भेजा गया है, ठीक है। उस पासवर्ड को आपका अभी क्या है वो काम सही से नहीं करेगा, उसको आपको चेंज कर लेना। अब चेंज कैसे करना है, जैसे ही आप यूएनए को लिए लॉगिन के लिए जाते हो, इस ऑप्शन पर मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। अब यहाँ पर दोस्तों मैं जो आपको बता रहा हूँ ध्यान देना, यहाँ पर आपको अपना जो यूएनए नंबर है उसको यहाँ पर डालना है। यूएनए वाले पर पासवर्ड की जगह आपको पासवर्ड डालना है। कैप्चा डालने के बाद में आपको साइन इन पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों जैसे आप साइन इन के लिए जाते हो तो यहाँ पर आपको डालने के बाद में ये प्रोसेस होने के बाद में आपको एक आपको मैसेज नजर आता है, कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने खुलता है, तो वहाँ से आपको पासवर्ड को चेंज कर लेना। मैं वह भी आपको बता देता हूँ। यहाँ पर दोस्तों फिर आपके सामने ये ऑप्शन खुलता है जिसमें लिखा था your password is systematic generated, kindly update your password. इसके अंदर आपको क्या करना है, यहाँ से जो पासवर्ड आपके पास भेजा गया है ना, आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर जो लिंक है, उस मोबाइल पर epfo द्वारा जो पासवर्ड भेजा गया है वह क्या सही से काम नहीं करता है। उसके लिए आपको करना क्या है, ओल्ड पासवर्ड की जगह ओल्ड पासवर्ड अपना डाल देना जो आपके पास पासवर्ड आया है। उसके बाद में आपको न्यू पासवर्ड की जगह न्यू पासवर्ड एक बना लेना है नया, और उसके बाद आपको कन्फर्म वाले पर क्लिक कर देना है। कन्फर्म वाले पर क्लिक करने का मतलब यह है, न्यू पासवर्ड जो आपने बनाया है ना, उसके बाद कन्फर्म के अंदर भी वही पासवर्ड आपको डालना है। उसके बाद एक कंसेप्ट आपको लिखा आता है, इस चौकर पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर गेट आधार ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करके एक ओटीपी आता है, उस ओटीपी को डालने के बाद आपका पासवर्ड एक नया जनरेट हो जाता है, नया पासवर्ड आपका बन जाता है। तो इस प्रकार से आप एक नया पासवर्ड अपना बना लेना। उसके बाद जब आपका नया पासवर्ड बन जाएगा फिर उसको आप यूज कर लेना। तो दोस्तों वही ऑप्शन जहाँ से यूएनए पासवर्ड डालकर लॉगिन होते हैं वहीं पर आपको आ जाना है, फिर डाल के आप आराम से लॉगिन हो जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपना पासवर्ड को बना लेना, यूएनए नंबर को एक्टिवेट कर लेना। एक्टिवेट करने के बाद पासवर्ड जरूर आप बना लेना नया, उसके बाद में आपका काम वह सही से करेगा और आप आराम से लॉगिन हो पाओगे, आप भी अपना pf का पैसा आराम से निकाल पाओगे। तो दोस्तों इसलिए ये जो वीडियो है, इस वीडियो को अगर आपने प्रॉपर देखा होगा तो आपको समझ में आ गया होगा। इस प्रकार से आप अपने एक नया पासवर्ड जनरेट करके नया पासवर्ड बना सकते हो। तो आशा करता हूँ दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आपको पूरा प्रोसेस समझ में आ गया होगा। इस प्रकार से आप भी अपना यूएनए नंबर को एक्टिवेट कर पाओगे। तो दोस्तों कैसा लगा मेरी वीडियो अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, आगे शेयर करें और pf से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।